हेलो फ्रेंड, मैं दशरथ, आप देख रहे हैं Das mechanical engineer channel. Friend, आज हम बात करने वाले हैं ओवल्टी का, क्योंकि हमारे पास कमेंट आए हैं कि साफ्ट में ओवल्टी क्यों आता है। तो आज हम बात करेंगे कि ओवल्टी क्यों आता है। ओवल्टी आने का तीन कारण है। आप तीनों कारण अगर देखेंगे सही से तो आपके साफ्ट में कभी ओवल्टी नहीं आएगा। तो ये तीन कारण को देखना ज़रूरी है आपको। रीजन तीन है ओवल्टी आने का, इसलिए आप वीडियो स्किप मत कीजिए और पूरा वीडियो देखिए। अब पहले हम जानेंगे कि ओवल्टी होता क्या, जैसे साफ्ट में ओवल्टी आ गया, कोई हम बोर कर रहे हैं, कोई जो बोर में ओवल्टी आ गया। अब ओवल्टी किसको कहते हैं? अब जैसे कि देखिए, हम इधर से नापे साइज एक साइड, तो मान लो कि हंड्रेड एम एम बोर है, तो सौ एम एम बोर है तो सौ एम एम बताया। अब जब हम ये दूसरे साइड से नाप रहे हैं तो उसमें सौ एम एम में जीरो फाइव पॉइंट वन जैसा बोले तो प्रॉब्लम है, उतना वोल्टी आता है आपको। जीरो फाइव भी, जीरो फाइव एम एम भी वोल्टी आ सकता है, पॉइंट वन भी वोल्टी आ सकता है। जैसे एक साइड हंड्रेड आ रहा है साइज, दूसरे साइड नापने पे हंड्रेड पॉइंट वन आ रहा है एम एम, ऐसा करके वोल्टी आता है। तो ये क्यों आता है, इसका रीज़न क्या है? तो इसका हम पहला रीज़न बताएंगे कि जैसे कि आप अपना टूल पहले देखिए, टूल का पॉइंट, टूल का पॉइंट आपका सही है कि नहीं, क्योंकि लोहा जो है, आयरन जो है, वो बनता है पत्थर से। अब पत्थर में का चांस अगर ज़्यादा लोहा में रहता है तो हमारा टूल का आगे का जो पॉइंट है वो थोड़ा बैठ जाता है, इसके वजह से बराबर कटिंग नहीं आता और जीरो फाइव पॉइंट वन का वोल्टी आ जाता है। इसलिए सबसे पहले आपको अपना टूल चेक करना है, क्योंकि हार्ड मटेरियल हार्ड साफ्ट होता है, जैसे कि thirty one material hard shaft होता है, उसमें पत्थर का चांस ज़्यादा रहता है अंश। तो इसलिए अगर हम उसको काटते हैं तो हमारा पॉइंट ख़त्म हो जाता है, और जब हम साइज नापते हैं तो जीरो फाइव पॉइंट वन का टेपर आ, वोल्टी आ जाता है, इसको हम ओवल्टी बोलते हैं। और रीजन दूसरा क्या है, ये पहला कारण हो गया, अगर आपका टूल सही रहेगा तो वोल्टी नहीं आएगा। दूसरा कारण है आपका स्पेंडल, लेथ मशीन का जो स्पेंडल होता है, जिसे जिस पे हमारा पुली चल रहा है, पुली के अंदर जो स्पेंडल है उसको, उसका चकनट है मुझे देखना है। स्पेंडल है जैसे कि ऊपर पुल, स्पेंडल के ऊपर पुली चलता है, और इसका पीछे का जो चकनट है आप देख रहे हैं, जैसे कि देखिए मैं दिखाता हूँ कि पीछे का इसका जो चकनट है, यह चकनट, इसको आपको चेक करना है।
ये चकनट, कहीं चकनट आपका चलते चलते लूज तो नहीं हो गया, ये चकनट है। अगर ये लूज हो जाता है तो आपको चक्का हल्का जंपिंग करने लग जाता है लूज रहने के बाद। जब जंपिंग करता है तो वही हमारा, या तो हम बोर साइज कर रहे हैं या तो सापट का ओड़ी साइज कर रहे हैं, उसमें ओवल्टी आ जाता है, पॉइंट वन कभी पॉइंट टू भी आ जाता है। अगर आपका टूल भी सही है और चकनट भी टाइट है तो तीसरा रीजन ये है, आप अपना बैरिंग चेक कीजिए। जैसे कि बैरिंग हाउस है हमारा, स्पेंडल का जो बैरिंग है, कभी-कभी क्या होता है बैरिंग का इनर रेस ख़त्म हो जाने के बाद हमारा साफ्ट कोई भी जॉब बनाते हैं तो उसमें ओवल्टी आता है। इनर रेस में अगर निशाने आ जाता है तो वो बराबर चलता नहीं है। इसके वजह से क्या है, हल्का हल्का वाइब्रेशन सा आता है और बैरिंग में बैरिंग में वाइब्रेशन आने के कारण हमारा चक्का जो आउट चलता है, हल्का जंपिंग मारता है हल्का हल्का, वो हमें मालूम नहीं पड़ता क्यों आ रहा है, परेशान हो जाते हैं। इसलिए अगर आपका टूल सही है तो आप चकनट चेक कीजिए। अगर आपका चकनट भी टाइट है, चकनट ऐसा टाइट होना कि हाथ से घुमाने पे थोड़ा चक्का पे लोड आना, फ्री नहीं रहना, तो थोड़ा लोड आ रहा है तो समझो आपका चकनट टाइट है फुल। और जब भी, भी अगर ओवल्टी आ रहा है तो आप ये बैरिंग चेक कीजिए, क्योंकि आपका बैरिंग ख़त्म है। यही तीन रीजन है साफ्ट में ओवल्टी आने का। अगर आपका बैरिंग ख़राब है तो बैरिंग चेंज चेंज कर दीजिए, फिर कभी ओवल्टी नहीं आएगा। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, और किसी चीज़ के बारे में जानकारी चाहिए तो कमेंट कीजिए। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।